रोजाना ताजा खबरे पॉने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले दुनिया की सबसे चोटी कदवाली महिला जोती आमगे की कहानी हैरान रह जाएंगे आप दुनिया भर में कई ऐसे लोग हमारे आसपास मौजूद होते हैं जो सामाने लोगों की तुलना में अलग डिखते हैं या फिर उन्हें किसी तरह की अनुवानशिक बिमारी या फिर व बताएंगे जिन्हें दुनिया की सबसे चोटी महिला होने का गौरव प्राप्त है हम जिस महिला के बारे में आपको बताने डा रहे हैं उनका नाम जोती आमगे है इस महिला ने अपनी कमजोरी को अपनी सबसे बड़ी मजबूती साबित किया और आज पूरी दुनिया भर म अपनी पहचान बना चुकी है जोती आमगे का जन्म भारत में महाराष्टर के नागपूर में हुआ था जोती आमगे का जन्म 16 दिसंबर 1993 को हुआ था जोती आमगे को बचपन से ही एक बेहद ही गंभीर बिमारी थी जिसमें इंसान की लंबाई और उसका विजन बढ़ना रोग जाता है सामा ने इंसान की तुलना में इस बिमारी सिग्रसित इंसान और उसे अलग दिखता है जोती के माता पिता को उनकी इस बिमारी का अनुमान बचपन में ही लग गया था लेकिन जोती ने हार नहीं मानी और उन्होंने किसी अन्य चात्र की तरह की अपनी प्रा जीवन में बाधा बनने नहीं दिया और उन्होंने कई टेलिविजन शो जैसे बिग बॉस छे में एक अंटे स्टेंट के और पर हिस्सा लिया 2013 में उन्होंने नेपाल में रहने वाले दुनिया के सबसे छोटे इनसान माने जाने वाले चंदर बहादूर टांगी से मुलाकात भी की और इस तरहर जोती आमगे ने खुद को साबित किया 2011 में जोती आमगे के 18 वे जन्म दिन पर उन्हें दुनिया की सबसे छोटी महिला करार दिया गया और गिनीज बुक में उन्हें अपने रिकॉर्ड बुक में शामिल किया गिनीज बुक में उनकी हाइट 12.8 सेंटिमीटर दर्ज किया गया इस प्रकार से जोती आमगे में अपनी लोक प्रियता को बरकरार रखा और बॉलिवुड से लेकर हॉलिवुड तक कई टेलिवेजन शो को होस्ट किया जोती आमगे अमेरिकन वोरर शो में भी दिख चुकी है और इस प्रकार से अमेरिका में भी काफी लोग प्रिय हो गई थी जोती आमगे की कहानी जानकर हमें काफी साहस मिलता है कि हमें अपनी मजबूरियों के आगे जुटना नहीं चाहिए बलकि उसका डड़ कर सामना करना चाहिए आशा है आपको हमारा यह आर्टिकल पसंदाया होगा अगर आपको हमारा यह आर्टिकल पसंदाया हो तो कृपया लाई करना बिलकुल ना भूले